लो फ्रेंड आप लोग कैसे हैं मैं उमीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो फाइनली दोस्तों आज का वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग और काफी खास है अगर आपका साइट ब्लोगर के ओपर है अपने साइट के ओपर अच्छा कंटेंट भी लिख र रहे हैं फिर भी आपके अप्लिकेशन को गूगल एड्सेंस रिजक्ट कर रहा है और आपके वेफसाइट को अप्रूबल नहीं मिल पा रहा है तो फाइनली दोस्तों अगर आपके सामने इस तरह का प्रॉबलम है तो इस वीडियो को सुरूच लेकर आकरी तक जरूर देख कर रहे हैं अच्छे तरीके से आप लोग अपने साइट को पर मैनत कर रहे हैं अच्छा कंटेंट भी आप लोग जनरेट कर रहे हैं लिख रहे हैं अपने साइट को पर पब्लिज कर रहे हैं किसी भी तरह का आप लोग कॉपी राइट मेटेरियल यूज नहीं कर रहे हैं फ दोस्तों आप लोग जानना चाते हैं तो आप लोग हमारे चैनल के प्लेइलिस्ट के ओपर जाके देख सकते हैं इस टेंपलेट से आप लोगों को बड़ावर बोलता रहता हूं कि अगर आप लोग इसे यूज करेंगे तो आपको गूगल एडसेंस का अप्रूबल मिल जाएगा अगर दोस्तों आप लोग जानना चाते हैं तो आप हमारे साथ बने रहें तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो मे तो सस्क्राइब कर लीजिए अगर आप लोग हमारे चैनल के ओपर बड़ावर वीडियो देखते हैं चैनल सस्क्राइब नहीं किये हैं तो भाई सस्क्राइब कर लीजिए ये विल्कुल फिरी है इसके लिए आपको कोई भी चार्ज देने की जरूवत नहीं है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको हम बताते हैं कि इस टेंपलेट को मैं आपको क्यों डिकमेंड करता हूं और आप लोग इस टेंपलेट को क्यों यूज करेंगे सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि हमारा साइट जो था वो ब्लॉगर में था और जो हमने template को use किया था वही template के बारे में आपको बताने वाला हूँ अब आप लोग सोचते होगे कि israel ले देके वही template के बारे में बताने आ जाता है भाई क्या मामला है इस template में तो मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग यहाँ पे comment करके पूछ रहते इस राइल भाई आपके template की ओपर Google AdSense का approval क्यों मिल जाता है इसका क्या कारण है बताईए आप एक वीडियो में explain कीजिए इसके बारे में कि ये template में आखिर ऐसा क्या है जो कि जल्द से जल्द Google AdSense का approval मिल जाता है तो इसलिए दोस्तों मैं ये वीडियो को बना रहा हूँ अब दोस्तों ये वीडियो को देखने के बाद जिन लोगों ने इस template को use किया है जिन लोगों ने इस template को use करते हुए अपने Google AdSense account को approve कराया है तो वो लोग comment करके जरूर बोलेंगे कि मुझे भी approval मिला है मुझे भी approval मिला है यहां पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि लगबग हमें आप साट सतर गूगल AdSense account अप्रूब कराया है ब्लोगर पे वो भी यही template को use करते हुए अगर दोस्तों आपको यकीन नहीं है तो आप हमारे चैनल के उपर विजिट करें विजिट करने के बाद वहां प media.net का भी approval लिया है इसी template के ऊपर ठीक है कुछ लोग बोलते हैं कि ब्लोगर के ऊपर approval नहीं मिलता है उसके लिए wordpress चाहिए तो ऐसा कुछ नहीं चाहिए आपका content सही होगा आपका website live होना चाहिए आपको approval मिलना ही मिलना है हरहाल में मिलना है तो चलिए मैं आपको बताता ह tutorial है यह complete tutorial है कि यहाँ पर हम लोग editing कैसे करेंगे post कैसे करेंगे इसका footer credit कैसे change करेंगे उसमें अपना नाम कैसे डालेंगे वहाँ पर हर एक चीज हमने deeply explain किया है अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो जाके देख सकते हैं और इस template related जतना भी video आपको चाहिए ठीक है जो Google Adsense का approval क्यों जल्दी मिल जाता है तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि template आपका responsive होना चाहिए जो की यह है अब साती साथ दोस्तों एक important चीज यह भी है कि आपका template SEO ready होना चाहिए जो की यह है अब जो दोस्तों मैं आपको बताने बाला हूँ यह काफी important है अ यहां पर दोस्तों आपको add ready template है यह कहने का मतलब है कि यहां पर पहले से आपको खाचा दिया हुआ है आप simply जाए अपना HTML coding यानि code जो होता है Google Adsense का वहां पर जाके paste कि एड दिखने लगेगा अब दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूँ कि यह जो है एक slider भी अगर कैसे यूज करना है कैसे इडिट करना है तो आप लोग इस template को अच्छे तरीके से इडिट कर सकते हैं अब दोस्तों बहुत ही important बात इस template की यह है कि यह template में आपको लगभग यहां पर प्रो फीचर मिलता है वो भी फ्री में आप यहां पर फूटर क्रेडिट चेंज कर सकत हैं जैसा कि दोस्तों यहां पर प्रो टेंपलेट के ऊपर होता है अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि टेंपल हाड के नाम से काफी template मार्केट में आया हुआ है जो की काफी खुफसूरत है लेकिन वहां पर आप लोग क्रेडिट वगएरा चेंज नहीं कर सकते हैं अग कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें इसलिए दोस्तों मैं हर लोगों को बोलता हूं कि यही टेंपलेट यूज करें और अगर कोई भी आदमी मुझे बोलता है कि मुझे ब्लॉगर पर वेफसाइट बनाना है तो मैं बिना उन से पूछे इसी template को यूज करके उसे दे देता हू ताके उसे गूगल एडसेंस का जल्दी अप्रूबर मिल सके और वो अर्णिंग कर सके अब बात रही कि इस template का नाम क्या है तो चलिए मैं आपको बता जेता हूं काफी लोग मुझे comment करके फूछते रहते हैं इस्राइल भाई इस template का नाम तो आपने बताया ही नहीं तो चल आप लोग इडिट भी कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको इडिटिंग में problem होता है तो आपको यहाँ पे fully कस्टमाइज किया हुआ template भी हमारे site के ओपर मिल जाएगा वहाँ पे दोस्तों आपको किसी भी तरह का problem नहीं है शरीप आप लोग अपना menu अपने blog post के हिसाब से व directly आप लोग जाके वहाँ से उसे download कर सकते हैं अब दोस्तों मैं आपको भता दूँ कि यह template काफी अच्छा है आप लोग इसे जरूर एक बार यूज करें अगर आपको Google AdSense का approval नहीं मिल रहा है अगर आपके site के ओपर unique content वगड़ा सब कुछ है अगर आपका site Google के policy को complete follow कर र ख्यार रखें खूस रहें